What's up lords and ladies, welcome back to Pop Culture Pandit. यह है house of the dragon season two के episode 7 का कंप्लीट Breakdown जिसका नाम है the red sowing. तो आखिर इस Red Sowing चीज का मतलब क्या होता है? तो सोइंग मतलब बुआई यानी सीड्स को वगैरह प्लांट करना, उसे सोइंग कहते हैं। यहाँ पर इस एपिसोड में हम देखेंगे कि Rhaenyra ड्रैगन सीड्स को यानी टारगेरियंस के बास्टर्ड्स को एक तरह से प्लांट करेगी और उस प्लांट किए गए, सो किए गए ड्रैगन सीड्स में से ड्रैगन राइडर्स बन के उभर के आएंगे। तो इसीलिए इस Red Sowing के इवेंट को बुक में वैसे sowing of the dragon seeds भी कहते हैं, बट इसे Red Sowing ज्यादातर कहते हैं क्योंकि इस सोइंग के इवेंट में काफी खून बहा और वो एक Red Sowing बन गया। तो अभी हम जानेंगे कि आखिर Episode 7 में क्या हुआ Red Sowing में, बट ये जान लीजिए कि ये Red Sowing का जो भी इवेंट हमें इस Episode 7 में देखने मिला वो पूरा का पूरा इवेंट बुक के कंपैरिजन में टोटली डिफरेंट रहा। तो हम एपिसोड के शुरुआत में देखते हैं कि Rhaenyra के सामने एडम ऑफ हल ने बेंड नी किया, तो Rhaenyra उसे लेके ड्रैगन स्टोन को लेके आई और फिर ड्रैगन स्टोन पर मिसारिया Rhaenyra को बताती है कि अगर एडम करके कोई बास्टर्ड बॉर्न बंदा जो है उसने ड्रैगन को क्लेम किया तो कई सारे बाकी के low born Targaryen bastards, low born Targaryen dragon seeds भी ड्रैगन्स को क्लेम कर सकेंगे। तो मिसारिया का ऐसे कहने पर Rhaenyra अग्री करती है एंड वो कहती है कि इस वॉर में वो आर्मी ऑफ बास्टर्ड्स को क्रिएट करेगी। अब ये जो सीन्स हमें यहाँ पर मिसारिया और Rhaenyra के दिखाए गए, ऐसे कोई भी सीन्स बुक में नहीं होते। यहाँ पर इस एपिसोड में हमने जो भी चीजें मिसारिया Rhaenyra को बताती है वो सब हमने देखा, वो सभी चीजें एक्चुअली बुक में जसेरिस का पार्ट था। हमने शो में देखा कि Rhaenyra कुछ सीक्रेटली मिसारिया के साथ में मीटिंग करती है और वो डिसीजन करती है कि वो लो बॉर्न ड्रैगन सीड्स को बुलाएगी ड्रैगन स्टोन पर और वो Red Sowing का इवेंट कराएगी। बट बुक में ऐसा कुछ भी नहीं होता। बुक में Rhaenyra असल में अपने ब्लैक काउंसिल के साथ में इस पूरे इवेंट के रिलेटेड अच्छे से बातें करती है। जैसे ही जेस ने ये आइडिया दिया ड्रैगन सीड्स को यूज करने का, तो उन सभी चीजों को ब्लैक Queen Rhaenyra अपने ब्लैक काउंसिल के साथ में डिस्कस करती है और फिर फाइनली डिसीजन लिया जाता है कि वो ऐसा Red Sowing का इवेंट कराएंगे। अब मिसारिया की यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो फायर एंड ब्लड के कंपैरिजन में हमने जो भी house of the dragon के टीवी शो में अब तक मिसारिया की स्टोरी देखी वो टोटली डिफरेंट रही। हमने house of the dragon season 2 के शुरुआत से ही जो भी मिसारिया की कहानी देखी वो पहले एपिसोड में कहीं पे तो एक शिप में से सीक्रेटली जा रही थी, फिर उसे ड्रैगन स्टोन पर लाया गया, फिर उसके बाद में Rhaenyra और मिसारिया के बीच में फ्रेंडशिप होने लगी और इवेंचुअली वो फ्रेंडशिप इतनी ज्यादा हो गई कि Episode 6 में हमने क्या हुआ वो तो देखा ही। उसी में अभी हम ये भी देखने लगे हैं कि Rhaenyra का अभी मिसारिया पर ज्यादा विश्वास है, वो अपने ब्लैक्स काउंसिल पर ज्यादा भरोसा नहीं करती, जिसके वजह से हमें यहाँ पर देखने मिला कि जसेरिस थोड़ा सा गुस्से में है। तो ये जो कुछ भी चीजें रही ये जो भी मिसारिया का हाउस ऑफ द ड्रैगन का आर्क रहा वो बुक में मौजूद नहीं। बुक के कहानी के अनुसार मिसारिया कभी भी ड्रैगन स्टोन पर नहीं आती, वो हमेशा किंग्स लैंडिंग में ही एक जगह पर छुपके से रह रही थी और उसका कोई भी ज्यादा सिग्निफिकेंस नहीं था। देन हम एक सीन में देखते हैं कि for some reason Corlys Velaryon अपने बास्टर्ड बेटे एलिन से जितना प्यार करते हैं उतना वो एडम से नहीं करते, ऐसा थोड़ा सा यहाँ पर इनके सीन्स में लगता है, जबकि बुक में ऐसा कुछ भी नहीं। कॉर्लिस वेलारियन अपने बेटे एडम और एलिन दोनों से भी बेहद प्यार करते हैं and specially after the death of Laenor and Laena वो एलिन के साथ साथ ही एडम को भी ड्रिफ्टमार्क का फ्यूचर मानते हैं। देन इसके बाद में इस Red Sowing का बहुत बड़ा डिफरेंस रहा था एलिन का स्टोरी आर्क और उसका ड्रैगन सीड्स का स्मगलिंग वगैरह करना। तो हम शो में देखते हैं कि लॉर्ड कॉर्लिस वेलारियन एलिन से जाके मिले और वो उसे बताते हैं कि एलिन को उसके कुछ भरोसेमंद फिशरमैन और सेलर्स को लेके किंग्स लैंडिंग जाना है और किंग्स लैंडिंग में जाके उसे ड्रैगन सीड्स को स्मगल करके ड्रैगन स्टोन पर लेके आना है। इसी में लॉर्ड कॉर्लिस यहाँ पर एलिन को बताते हैं कि हाउस वेलारियन भी ओल्ड वेलेरिया से आया था बट वो कभी भी ड्रैगन लॉर्ड्स नहीं थे। तो यहाँ पर हमें देखने मिला कि कॉर्लिस वेलारियन खुद भी शॉक्ड है कि उनका बास्टर्ड बेटा एडम वेलारियन सी स्मोक जैसे ड्रैगन का राइडर कैसे बना। तो दोस्तों इसका रीजन है कि वेलारियंस एंड टारगेरियंस के बीच में पहले कई सारी मैरिजेस हुई थी, तो जो ओल्ड वेलेरिया का ड्रैगन राइडर्स का खून था वो दोनों हाउसेस में मिक्स हुआ। तो let me give an example. तो टारगेरियन का जो ओजी बंदा है यानी कि एगॉन द कॉन्करर जो है, उसकी माँ एक वेलारियन थी जिसका नाम था वेलेना वेलारियन, और उस वेलेना के पिता कोई लॉर्ड वेलारियन थे जिनका नाम वैसे बुक में नहीं है। उस लॉर्ड वेलारियन की शादी हुई थी किसी टारगेरियन प्रिंसेस के साथ में। तो बस यहाँ पर इतना समझ लो कि वैसे ही टारगेरियंस और वेलारियंस के बीच में कुछ शादियां की गई थी जिसकी वजह से वेलारियंस में टारगेरियंस का और टारगेरियंस में वेलारियंस का ब्लड मिक्स हमेशा होता आया, और उसी वजह से ये समझ लीजिए कि एडम वेलारियन में भी ड्रैगन राइडर्स का खून था और उसके पिता कॉर्लिस वेलारियन में भी वो था। तो उसी वजह से एपिसोड सिक्स में Addam of Hull sea smoke dragon को क्लेम करता है और अभी वो यहाँ पर ड्रैगन स्टोन पे रहने लगा है। देन यहीं पर Lord Corlys Velaryon Alyn of Hull को हिंट करके बताते हैं कि मे बी तुम भी ड्रैगन राइड करने के लिए ट्राई कर सकते हो, बट इसके रिप्लाई में एलिन कहता है कि नहीं, मैं बस जाबाज सेलर बनने में ही खुश हूँ, I yearn for nothing else, मैं सी एंड सॉल्ट में ही खुश हूँ, मुझे ड्रैगन राइडर बनने में कोई भी दिलचस्पी नहीं, ऐसा उसने यहाँ पर कॉर्लिस को बताया। तो ये चीज़ भी बुक में एकदम डिफरेंट रही थी।
बुक के एलिन को भी ड्रैगन राइडर बनना होता है, वो ऐसे कुछ यर्न नहीं करता, कुछ उसकी ख्वाहिश नहीं होती ड्रैगन राइडर बनने की, ऐसा कुछ भी बुक में नहीं। तो एक्चुअली ड्रैगन स्टोन पर जब Red Sowing में एलिन ने पार्टिसिपेट किया था तो उसने शीप स्टीलर ड्रैगन को क्लेम करने की कोशिश की और शीप स्टीलर ड्रैगन ने उसके ऊपर जोर से आग भी फेंकी, बट वहां पर एडम ऑफ हल अपने ड्रैगन सी स्मोक पर बैठ के क्विकली आया, इसीलिए वहां पे एलिन की जान बची। तो बुक में बताया गया है कि जब Red Sowing के इवेंट के बारे में एलिन को पता चला तो उसने भी उस इवेंट में पार्टिसिपेट किया था, ड्रैगन को क्लेम करने की कोशिश की, बट उसमें वो नाकाम हुआ तो वो गुस्सा हो गया और वो वहां से सैड होके ड्रैगन स्टोन से निकलकर ड्रिफ्ट मार्क पे जाके रहने लगा, जहां पर उसने अपना लेजेंडरी सेलर बनने का करियर एकदम अच्छे से शुरू किया। देन फिर Red Sowing के इवेंट के पहले वी सी की जसेरिस अपने ही मां Rhaenyra के साथ में आर्ग्यू करता है कि ऐसे बास्टर्ड्स एकदम लो बॉर्न ड्रैगन सीड्स को तुमने यहाँ पर ड्रैगन स्टोन पे क्यों बुलाया, तुम्हें सिर्फ हाई बॉर्न ड्रैगन सीड्स को ही अपने ड्रैगन्स देने चाहिए, बास्टर्ड्स को नहीं। अगर तुम सभी बास्टर्ड्स को ड्रैगन दोगी तो मेरी क्या हैसियत रहेगी, मेरी लेजिटिमेसी एकदम कम हो जाएगी, ऐसा यहाँ पर जसेरिस कहता है, विच काइंड ऑफ मीन्स कि जसेरिस यहाँ पर दूसरे बास्टर्ड ड्रैगन राइडर्स आएंगे उससे जलस फील करने लगा है। एंड यहीं पर राइटर्स रायन कॉन्डेल और डेविड हैनकॉक ने जसेरिस के कैरेक्टर की धज्जियां उड़ा दी। जैसे कि हमने जाना कि बुक में एक्चुअली जसेरिस रहता है जिसने ड्रैगन सीड्स के Red Sowing को प्लान किया, बट यहाँ पर यह जान लीजिए कि जसेरिस का ऐसा कभी भी ओपिनियन नहीं होता कि रॉयल टारगेरियन के डिसेंडेंट्स को ही वो प्रेफर करेगा और वो लो बॉर्न ड्रैगन सीड्स की कोई औकात नहीं, वो कुछ बहुत ही खराब लो बंदे हैं, ऐसा करके जसेरिस ने कभी भी कुछ भी बुक में नहीं किया। उल्टा जसेरिस को पता होता है कि वो खुद एक बास्टर्ड है, तो उसी वजह से वो सभी बास्टर्ड्स के साथ में हमदर्दी दिखाता है। जसेरिस उनके साथ में रिलेट करता है, ना कि उनके साथ में उसकी कुछ जलेसी रही। तो जो सीन इस Episode 7 में पहले मिसारिया को दिया गया था जिसमें वो Rhaenyra को बताती है कि हमें लो बॉर्न ड्रैगन सीड बास्टर्ड्स का यूज करना चाहिए, तो वो वाला जो सीन था वो असल में जसेरिस को मिलना चाहिए था, क्योंकि जसेरिस भी एक टारगेरियन बास्टर्ड होने के वजह से समझता है कि बास्टर्ड बेटे बेटियों पर क्या गुजरता है, कैसे उन्हें सभी छुप के से पीठ पीछे गाली देते हैं और वैसे बास्टर्ड्स को एक नाजायज औलाद होने के वजह से कितना कुछ झेलना पड़ता है। उन सभी चीजों के बारे में जसेरिस को पता था क्योंकि वो खुद बास्टर्ड है। एंड इसीलिए एक्चुअली आर्मी ऑफ बास्टर्ड्स बनाने का जो प्लान था वो जसेरिस को मिलना चाहिए था, बट इन द शो यहाँ पर जसेरिस को फॉर नो रीजन उन्होंने रोतलू, फुद्दू और जलस दिखा दिया, क्योंकि दूसरे बास्टर्ड्स अभी ड्रैगन क्लेम करेंगे तो वो एकदम सैड हो गया है। उल्टा जसेरिस यहाँ पे प्राउड फील करना चाहिए था, क्योंकि उसके तरह ही और जो भी कोई बास्टर्ड्स टारगेरियंस के रहेंगे उन्हें अभी रिस्पेक्ट मिलेगा, क्योंकि वो ड्रैगन राइडर्स बन सकते हैं। देन वी सी कि किंग्स लैंडिंग में एलिन Red Sowing का मैसेज लेके आता है और ये मैसेज एलेंडा मैसी तक क्विकली पहुंचा, जो अभी किंग्स लैंडिंग में छुपके से Rhaenyra की एक स्पाई बन के रहने लगी है। अब आई रियली डोंट अंडरस्टैंड कि यहाँ पर लैरी स्ट्रॉन्ग का डेंजरस इंफॉर्मेशन का सर्किट किंग्स लैंडिंग का क्या काम कर रहा है, क्योंकि एलिंडा Rhaenyra का जो भी Red Sowing का मैसेज था वो आसानी से किंग्स लैंडिंग में सभी टारगेरियन बास्टर्ड्स ड्रैगन सीड्स में फैलाती है। तो ये जो Red Sowing के इवेंट का न्योता था जिसमें Rhaenyra ने सीधा कहा था कि आप लोग ड्रैगन स्टोन पर आओ और यहाँ पर आके ड्रैगन्स को क्लेम करने की कोशिश करो, ये वाला जो मैसेज था वो किंग्स लैंडिंग के कई सारे ड्रैगन सीड्स को मिला और वो सभी यही सोचते हैं कि अपने बकवास गरीब जिंदगी से ड्रैगन क्लेम करके ग्लोरी मिलना अच्छी बात है और इसीलिए वो मोटिवेट हुए और वो ड्रैगन स्टोन पर जाने के लिए रेडी हुए। अभी ये जो भी चीजें रही थी वो भी टोटली डिफरेंट बुक में रही। इन द बुक ऐसे कोई भी मैसेज वगैरह किंग्स लैंडिंग में नहीं आता। ये Red Sowing का इवेंट का जो मैसेज था या कहूँ जो न्योता था वो सिर्फ और सिर्फ ड्रैगन स्टोन, ड्रिफ्टमार्क, क्लॉ आइल और बाकी जो भी आसपास के ब्लैक सपोर्टर्स के लोकेशंस थे वहीं पर सीक्रेटली भेजा गया था। बिकॉज बुक में लैरिस का किंग्स लैंडिंग का इंफॉर्मेशन नेटवर्क बहुत ही ज्यादा मजबूत होता है। बुक में लैरिस का विस्पर्स गैदर करने का नेटवर्क एकदम ही डेडली होता है, तो ऐसे ही कोई भी बार बार किंग्स लैंडिंग में आ जा नहीं सकता। But house of the dragon के शो में पहले डेमन किंग्स लैंडिंग में आके गया, देन Rhaenyra यहाँ पर आके गई और अभी यहाँ पर सीक्रेटली पूरे किंग्स लैंडिंग में Red Sowing के न्योते दिए जा रहे हैं। तो एनीवेज यहाँ पर से सभी ड्रैगन सीड्स को लेके एलिन इवेंचुअली किंग्स लैंडिंग में से ड्रैगन स्टोन पर लेके गया था। बट वैसा एलिन करने के पहले हमें एक बहुत ही बड़ा रिवेलेशन इस एपिसोड में देखने मिला। हमें पता चलता है कि आखिर ह्यू के पेरेंट्स कौन है। तो ह्यू अपने वाइफ कैट को यहाँ पे बताता है कि उसकी माँ एक फेमस प्लेजर हाउस में काम करती थी, मतलब बेसिकली वो एक ब्रॉथल में प्रोस्टिट्यूट थी।
और टारगेरियंस के इतिहास में सिर्फ एक ही लेडी ने रेड कीप को छोड़कर प्लेजर हाउस में काम करना शुरू कर दिया था एज अ वेश्या, एज अ प्रोस्टिट्यूट, और वो बंदी थी infamous princess Saera Targaryen, who is called as the legendary dragon whore of Lys. तो ये जो भी सेक्सी सेरा टारगेरियन है वो पुराने किंग जहेरिस की बेटी थी, बट एक टारगेरियन किंग की बेटी प्रिंसेस सेरा प्लेजर हाउसेस में जाके प्रोस्टिट्यूट क्यों बनी, तो इसकी कहानी अगर आपको जाननी है तो आपको ये मेरा वीडियो अच्छे से देखना होगा। तो यहाँ पर हमें ह्यू के बातों से समझा कि ह्यू में जो भी वो टारगेरियंस वाले लुक आए हैं वो उसके माँ के साइड से यानी सेरा टारगेरियन के साइड से आए। आगे यहाँ पर ह्यू कैट को बताता है कि उसने अपने माँ के साथ में रिश्ता तोड़ा क्योंकि उसकी माँ एक वेश्या है, एक प्रोस्टिट्यूट है, ये उसे बिल्कुल पसंद नहीं आया। वो उस थॉट के साथ में कभी जिंदगी जी नहीं पाया और इसीलिए वो किंग्स लैंडिंग में अपने अकेले दम पे रहने के लिए आ गया। इसी में हमें यह भी पता चला कि ह्यू की जो एक बीमार बेटी हमें कुछ पहले एपिसोड्स में दिखी थी वो मर गई है और अभी उसी वजह से वो एकदम डिस्ट्रॉट है, वो बहुत ही सैड है, उसकी वाइफ भी बहुत सैड है और उसी वजह से ह्यू यहाँ पर Red Sowing में पार्टिसिपेट करने का डिसीजन लेता है। Then we also meet Ulf, जिसके बारे में हमने पहले ही बड़ा रिवल देखा था। हमने जाना कि ये उल्फ असल में बेलॉन द ब्रेव का बास्टर्ड है, मतलब वो साक्षात डेमन और विसेरिस का सौतेला भाई है। तो ये जो भी उल्फ था वो इस बार में सभी को बताता है कि मैं एकदम टारगेरियंस का बास्टर्ड हूँ, तो उसी वजह से उसे सभी लोग एकदम फ्री में दारू वहां पे पिलाते रहते थे। बट अभी यहाँ पर वो जो भी उसके दोस्त वगैरह थे वो जब कहते हैं कि तुम्हें भी अभी ड्रैगन स्टोन पर जाके Red Sowing के इवेंट में पार्टिसिपेट वगैरह करना है, तो पहले तो वैसे उल्फ की काफी फटी, वो थोड़ा घबराया हुआ था, बट सभी ने उसे इतना फोर्स किया कि तुम जाओ वहां पे क्योंकि तुम भी ड्रैगन सीड हो, तो उसने वहां पर जाने के लिए एक्सेप्ट किया। एंड देन फिर आगे हम देखते ही है कि एलिन ने कैसे उल्फ, ह्यू और बाकी सभी ड्रैगन सीड्स को अच्छे से स्मगल करके वो ड्रैगन स्टोन पर लेके आता है। देन इसके बाद में हमने देखा कि कुछ वलेरियन ड्रैगन कीपर्स काफी गुस्सा हुए थे Rhaenyra पे, क्योंकि उसने कुछ बास्टर्ड्स को ड्रैगन राइडर बनाने का सोचा। तो उनके मुताबिक ड्रैगन्स जो होते हैं वो एकदम पवित्र है, ड्रैगन्स मतलब ओल्ड वलेरियन मैजिक के क्रीचर्स है और ऐसे बास्टर्ड्स को उनका राइडर बनाने की कोशिश करना मतलब उनका वो इंसल्ट है, ऐसा ही कुछ इन ड्रैगन कीपर्स को लगा और इसीलिए वो वहीं पे उनके जॉब को रिजाइन करके वहां से निकल गए। तो ये जो कुछ भी हुआ उसके होने के बावजूद Rhaenyra डिडंट केयर, उसने अपना Red Sowing का इवेंट करवाया और फिर जो भी हमने Red Sowing का इवेंट देखा वो बहुत ही बढ़िया रहा। The special effects of Vermithor was just amazing. Then इसके बाद में ओवरऑल जो भी हमने Red Sowing का इवेंट शो में देखा वो वैसे काफी फैबुलस रहा।
बट अगर हम बुक वर्जन की बात करें तो ये जो भी Red Sowing का इवेंट रहा वो ऐसे एक सीन में बस एक दिन में खत्म नहीं हुआ था। ये जो भी Red Sowing का इवेंट था वो actually over the course of almost two weeks चला, क्योंकि बुक में वर्मिथॉर और सिल्वर विंग ड्रैगन्स के जो लेयर होते हैं वो ऐसे ड्रैगन स्टोन कैसल के आसपास कहीं पे नहीं होते और ना ही उनको कुछ सॉन्ग्स वगैरह गा के ऐसे ही बुलाया जा सकता है। ऐसे कुछ ज़्यादा बुक में बताया नहीं गया था, but I won't criticise too much into this. ये जो भी शो में दिखाया वो भी वैसे अच्छा ही था, but let me tell you the story of book as well. तो बुक में हमें पता चलता है कि वर्मिथॉर और सिल्वर विंग के जो लेयर थे, उनकी जो केव्स थी वो ड्रैगन स्टोन के कैसल से थोड़ी दूर थी। तो जो भी ड्रैगन सीड्स को उन ड्रैगन्स का राइडर बनना होता था, उन सभी ड्रैगन सीड्स को धीरे धीरे से अच्छे से छुपके से इन ड्रैगन्स को ढूंढना होता था और अपने बलबूते पर, अपने स्ट्रेंथ पर उनके साथ में कनेक्ट करके उन ड्रैगन्स को उन्हें क्लेम करना था। तो ऐसी ही चीज़ें बुक में होती रहती है जिसमें कई सारे अलग अलग ड्रैगन सीड्स यहाँ वहाँ पर ड्रैगन्स को क्लेम करने की कोशिश करते हैं, जिसमें वो मारे गए। यहाँ पर बुक में और एक चीज़ अलग होते हुए नजर आई कि बुक में सिर्फ वर्मीथॉर और सिल्वर विंग को क्लेम करने के लिए ड्रैगन सीड्स नहीं आते। बुक में अलग अलग जगहों पर टोटल छह ड्रैगन्स ड्रैगन स्टोन पर थे, जिसमें तीन थे Vermithor, Sea Smoke and Silver Wing और बाकी तीन थे Grey Ghost, Cannibal and Sheep Stealer. तो ड्रैगन सीड्स को बुक में कहा गया होता है कि आपको इन छह में से जिनको भी क्लेम करना है वो आपके बलबूते पे जाकर क्लेम कर दो, जिसमें सबसे पहले एडम ऑफ हल सक्सेसफुल होता है। देन एक बहुत ही मस्त साइड स्टोरी में हमें देखने मिला कि एक सिल्वर डेनिस नाम का बंदा शीप स्टीलर ड्रैगन के साथ में कनेक्ट करने गया तो शीप स्टीलर ने उसका एक हाथ ही काट दिया। तो जोर जोर से सिल्वर डेनिस रोने लग गया, चिल्लाने लग गया। तो उसके तीन बेटे वहां पर क्विकली उसकी मदद करने आए और उन्होंने अपने पिता सिल्वर डेनिस को शीप स्टीलर से बचाया। बट बस वो कुछ ही मिनटों के लिए रहा, क्योंकि जैसे ही शीप स्टीलर ड्रैगन उस सिल्वर डेनिस का हाथ खाकर चला जाता है तो उसके बाद में वहां पर कुछ ही मिनटों में अचानक से आ गया और एक वाइल्ड ड्रैगन, भयानक कैनिबल। और उस भयंकर कैनिबल ने सिल्वर डेनिस और उसके तीनों बेटों को वही के वही कच्चा निगल गया। तो House of the Dragon के शो में सैडली अब तक हमें कैनिबल और शिप स्टीलर जैसे कुछ बहुत ही डेडली ड्रैगन्स के दर्शन नहीं हुए, but we saw Silver Dennis. जी हाँ, इस एपिसोड में ये जो बंदा था वो सिल्वर डेनिस ही था, जो यहाँ पर वर्मीथॉर का राइडर बनने के लिए आया, बट वर्मीथॉर उसे मस्त रोस्ट करके खा गया। तो अगर हम वर्मीथॉर और ह्यू का जो कनेक्शन हुआ उसका जो सीन की बात करते हैं तो वो बहुत ही बढ़िया दिखाया। बट दूसरी तरफ अगर हम सिल्वर विंग और उल्फ के कनेक्शन की बात करते हैं तो बुक में उनका कनेक्शन थोड़ा सा डिफरेंट है, ऐसा कुछ हिंट दिया गया था। तो बुक में और इवन शो में कुछ हद तक हमें ये दिखाया ही है कि उल्फ मतलब एक नंबर का अट्टल बेवड़ा है, उसे दारू बहुत पसंद होती है। शो में फिर भी वो थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ पर होश में दिखा, बट बुक में बताया है कि ये उल्फ द वाइट 24/7 कॉन्स्टेंटली टल्ली होता है और बार बार जोक मारता रहता है। तो उसी वजह से इस उल्फ को उल्फ द बेवड़ा, उल्फ द सॉट करके भी बुलाते हैं। तो ये उल्फ जब सिल्वर विंग का राइडर बनने के लिए आता है तो वो वहां पर फुल टल्ली गया था। उल्फ इतने नशे में होता है कि उसके सामने ड्रैगन है या कुत्ता है ये उसे समझता ही नहीं है, और उसी वजह से वो सिल्वर विंग ड्रैगन से नहीं डरता and he became the rider of Silverwing. तो ये थोड़ा सा बुक में डिफरेंट रहा था। शो में हालांकि थोड़ा सा ऐसे दिखाया भी कि उल्फ थोड़ा सा टल्ली वगैरह है, बट ऐसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो टल्ली है या फिर डरा है। बट जो भी है, जैसे ही उल्फ सिल्वर विंग के सामने गया, उसके लेयर में गया, तो सिल्वर विंग ड्रैगन भी उसके सामने झुक गई। तो शो में जो भी दिखाया वो भी थोड़ा सा डिफरेंट हट के अच्छा ही था, आई वोंट क्रिटिसाइज दैट। अब कई लोगों को ऐसा लग सकता है कि सिल्वर विंग शी ड्रैगन ऐसे ही उल्फ के सामने क्यों झुक गई, तो अंडरस्टैंड दिस कि सिल्वर विंग ड्रैगन वैसे बाकी ड्रैगन्स जितनी खूंखार नहीं है। हमें बुक में बताया गया है कि सिल्वर विंग ड्रैगन वैसे दिखने में थोड़ी डेंजरस जरूर है, बट उसका बर्ताव हमेशा एकदम ठंडा रहा। Silverwing is always calm and composed. वो बिल्कुल भी कराक्सस, शीप स्टीलर या फिर वर्मिथॉर जैसे एग्रेसिव ड्रैगन नहीं थी। और इसका मेन रीजन ये था कि सिल्वर विंग ड्रैगन की एक जमाने में राइडर रह चुकी थी famous good queen Alysanne Targaryen. तो गुड क्वीन एलिसन टारगेरियन खुद भी एकदम सभ्य किस्म की, एकदम शांत औरत थी। वो सभी चीज़ों को सोच समझ के करती थी, वो बिल्कुल भी एग्रेसिव नहीं थी और उसी वजह से उसका जो पर्सनैलिटी था वही सिल्वर विंग में एक तरीके से आता है और सिल्वर विंग ड्रैगन भी काम एंड कंपोज बनी। तो ये हमें कंसिडर करना है कि राइडर और ड्रैगन का जो भी बॉन्ड होता है वो एकदम प्योर होता है। अगर राइडर सन की इंसान है तो ड्रैगन भी वैसे ही बनता है और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है डेमन एंड कराक्सस। तो अभी मैंने बात करते करते कई बार मेंशन किया शीप स्टीलर ड्रैगन को, तो बुक में हमें बताया गया है कि ये शीप स्टीलर ड्रैगन जो है वो Red Sowing के इवेंट में ड्रैगन स्टोन पर ही होता है और कई सारे ड्रैगन सीड्स उसे क्लेम करने की कोशिश करते हैं, बट शीप स्टीलर इतना डेंजरस होता है, इतना एग्रेसिव होता है कि कोई भी उसे एकदम क्लेम कर ही नहीं पाता।
बट ड्रैगन स्टोन पर रहने वाली एक गरीब सी लड़की नेटल्स करके कोई उसकी अचानक से राइडर बनी। और ये बुक का कैरेक्टर सभी का फैन फेवरेट है क्योंकि वो एक ओरिजिनल ब्लैक कैरेक्टर है जो ड्रैगन राइडर बनी और उसके मासूमियत और उसके एकदम बैडएस अंदाज की वजह से वो सभी फैंस की वन ऑफ द फेवरेट है। बट अभी house of the dragon के शो में शीप स्टीलर ड्रैगन स्टोन पर नहीं होता और ना ही हमें कोई नेटल्स करके ड्रैगन सीड देखने मिला। उल्टा वेल में शीप स्टीलर है ऐसा हिंट किया गया इस एपिसोड में। एंड फॉर सम रीजन हमने देखा कि रेना उस शीप स्टीलर ड्रैगन के तलाश में अभी निकल गई है। तो यहाँ पर Rhaena is suppose to take care of Aegon the younger and छोटा विसेरिस। उनको रेना को बराबर से वेल में से, ईरी में से लेके जाना था पेंटोस में, but out of nowhere Rhaena decide करती है कि वो उनको छोड़ देगी, वो गए भाड़ में, मैं चली ड्रैगन राइडर बनने के लिए। अब यहाँ पर भी रेना के related house of the dragon show ने एक अलग ही कुछ खिचड़ी पका दी है। रेना ऐसी कोई भी हरकतें बुक में नहीं करती और एक्चुअली रेना बुक में ईरी में सिर्फ और सिर्फ जॉफ्री के साथ आई थी, उसके साथ में बाकी के दो प्रिंस एगॉन द यंगर और विसेरिस नहीं होते क्योंकि उसका बुक में एक बहुत ही सिंपल सा रीजन है, बट यहाँ पर शो में हमें कुछ अलग ही देखने मिला। अब बुक में हमें देखने मिलता है कि रेनीरा छोटे एगॉन द यंगर और विसेरिस को एक गे अबैंडन नाम के शिप में से ड्रैगन स्टोन से ही डायरेक्टली पेंटोस भेजती है, वो कभी भी उनको ईरी वगैरह नहीं भेजती। आई मीन जस्ट सोचो, रेनीरा ड्रैगन स्टोन पर से एगॉन और विसेरिस को पहले ऊपर इतना दूर ईरी में क्यों भेजेगी और वहां से फिर ईरी में से नीचे पेंटोस क्यों भेजेगी? यहाँ पर तुम ड्रैगन स्टोन से डायरेक्टली पेंटोस में जा सकते हो। तो ये जो शो वाले रेनीरा का प्लान था ये थोड़ा सा इलॉजिकल रहा, पता नहीं ऐसा उन्होंने शो में क्यों दिखाया है। तो एनीवेज अब तक का जो भी रेना टारगेरियन का ये स्टोरी आर्क रहा है वो थोड़ा सा अजीब नॉनसेंस ही शुरू है इस शो में। बट लेट्स सी अब आगे अगर रेना शीप स्टीलर को क्लेम करती है तो उसकी पूरी कहानी जो डिफरेंट शुरू ही है वो आगे और कितनी डिफरेंट होती है और किस तरह से house of the dragon में वो शेप लेती है। देन इसके बाद हम आते हैं किंग्स लैंडिंग में, जहां पर लैरी स्ट्रॉन्ग और जैस्पर वाइल्ड की कुछ बातें शुरू थी, जिसमें जैस्पर लैरिस को बताते हैं कि blacks के साइड में अभी सी स्मोक ड्रैगन भी जा चुका है क्योंकि उन्हें मे भी कोई नया राइडर मिला है, ऐसी कुछ उन्हें इंफॉर्मेशन मिली। तो अभी उन दोनों को उस इंफॉर्मेशन को लेके क्या करना चाहिए उसके रिलेटेड वो डिस्कशन करते हैं। तो लैरिस वहां पर जैस्पर को बताता है कि इस इंफॉर्मेशन को सीक्रेट रखना ही बेहतर होगा, उसे एमोंड को मत बताओ। तो लैरिस यहाँ पर मे बी एक्टिवली कुछ चीज़ों को एमोंड से छुपा रहा है। अब ऐसा भी कोई एंगल, कोई स्टोरी बुक में नहीं है, but here show is on a really good track. यहाँ पर हमें पता चलता है कि लैरिस एक्चुअली एमोंड का नहीं बट हमेशा ही वो एगॉन का सपोर्टर है। इसके बाद में हमने इसी एपिसोड में ये भी देखा कि लैरिस यहाँ पर सीक्रेटली एगॉन को हेल्दी बनाने की कोशिश करने लगा है। लैरिस के ऑर्डर्स के वजह से ग्रैंड मास्टर ओरवाइल एगॉन को क्योर करने लगे हैं, बट एगॉन की हालत अभी भी पतली है। But let's just say Orwyle और लैरिस के कुछ एफर्ट्स के वजह से धीरे धीरे करके एगॉन रिकवरी मोड पे आने लगा है। मीनवाइल एलिसेंट की अगर हम बात करते हैं तो वो अपने Kings guard sir Rickard Thorne के साथ में किंग्स गुड में अपना कुछ थोड़ा मी टाइम एक्सपीरियंस करने के लिए चली गई। तो ये किंग्स वुड मतलब ये वाला लोकेशन होता है, वो कुछ लेक में वगैरह जाती है बिकॉज एज आई सेड उसे थोड़ा सा अकेले में रहना है, she wants to have some me time. Then फिर हम वापस किंग्स लैंडिंग के मीटिंग में आए, जहां पर ग्रीन्स के काउंसिल मीटिंग में हमें पता चला कि लॉर्ड ऑर्मोंड हाई टॉवर जो है वो नीचे साउथ में से अच्छे से नॉर्थ के तरफ अभी भी प्रोग्रेस कर रहे हैं। और उसी में जैस्पर वाइल्ड ये भी बताते हैं कि डेरॉन टारगेरियन का ड्रैगन ब्लू क्वीन टेसारियन अभी अच्छे से यहाँ वहां पर उड़ने लगी है। Daeron has become a dragon rider. But then Jasper Wild यहाँ पर इंफॉर्मेशन देते हैं कि हाउस बीस ब्यूरी की आर्मीज ने ऑर्मुंड हाई टॉवर के आर्मीज को परेशान करना शुरू कर दिया है। अभी ये जो भी हाउस बीस ब्यूरी है वो वैसे देखा जाए तो टायरेल्स और हाई टॉवर्स के अंडर है, वो उनके बैनरमन होते हैं। बट इफ यू रिमेम्बर तो डांस ऑफ द ड्रैगन्स के वॉर की जो पहली ऑफिशियल मौत रही थी वो हुई थी पुराने master of coin Lyman Beesbury की। तो बुक में बताया गया है कि ग्रीन्स के तरफ से हाउस बीसब्यूरी को बताया जाता है कि लॉर्ड बीसब्यूरी बीमार वगैरह है, बट कुछ ही टाइम के बाद में हाउस बीसब्यूरी के लोगों को पता चल ही गया कि एग्जैक्टली कैसे ग्रीन्स के काउंसिल मीटिंग में उनके लॉर्ड लाइमन बीसब्यूरी को बुरी तरीके से क्रिस्टन कोल ने मारा। तो वो चीज जैसे ही हाउस बीसब्यूरी के new lord lord Alyn Beesbury को पता चली तो उन्होंने साउथ में blacks को सपोर्ट करना शुरू कर दिया और उन्होंने ग्रीन्स के खिलाफ हथियार उठा लिए। तो उस एलन बीसब्यूरी को और एक एलन एलन टार्ली मदद करता है और ये दोनों एलन एंड एलन बार बार यहाँ वहां से एम्बुश अटैक वगैरह करके ऑर्मुंड हाई टॉवर के आर्मी को सताने लगते हैं। तो ये सभी चीजें हमें इस एपिसोड में तो नहीं देखने मिली, ये सभी चीजें ऑफ स्क्रीन शुरू है और उन्हीं के बारे में यहाँ पर जैस्पर वाइल्ड एमंड को बताता है। और ये सब जैसे ही शुरू था तभी अचानक से वहां पर किंग्स लैंडिंग में आ गया उल्फ द व्हाइट अपने ड्रैगन सिल्वर विंग पे बैठ के। देन एमंड उसका पीछा करता है। अब अगेन यहाँ पे मैं बता दूं कि ऐसा भी कोई सीन बुक में था नहीं, this is only in the show, but this was really cool to see कि एमंड को भी अभी समझ में आ गया है कि ड्रैगन स्टोन पर ज्यादा ड्रैगन राइडर्स हो गए हैं, तो आगे वो इस सीन में उल्फ का पीछा नहीं करता, वो बीच में से ही यू टर्न मार के वापस पीछे किंग्स लैंडिंग पे चला गया। तो यहीं पे मैं बता दूं कि हाउस ऑफ द ड्रैगन के सीजन वन का जो भी डेमन टारगेरियन रहा था वो एकदम बैडएस दिखाया था and he was 80% book accurate. But season two में हमें जो डेमन टारगेरियन देखने मिला है वो बुक के डेमन टारगेरियन के कंपैरिजन में टोटली डिफरेंट रहा। तो चलो जानते हैं कि बुक में एक्चुअली डेमन की स्टोरी हैरनहेल में कैसे रही थी वर्सेस उसकी शो में हैरनहेल में स्टोरी कैसे रही। अभी मैं पहले ही बता दूं कि शो में थोड़ी सी डिफरेंट स्टोरी होना कोई गलत नहीं था वैसे, बट जिस तरीके से डेमन की स्टोरी टोटली चेंज की गई वो थोड़ा नॉनसेंसिकल और कई जगहों पर इलॉजिकल भी लगा। तो बुक में जैसे ही डेमन हैरनहेल को आया तो उसने असल में पहले एलिस रिवर्स और साइमन स्ट्रॉन्ग और उसके पूरे परिवार को वहां पर हैरनहेल में बंदी बनाया। बट चलो कोई नहीं, यहाँ पे उस एंगल में हम शो को क्रिटिसाइज नहीं करेंगे। साइमन स्ट्रॉन्ग डेमन को सपोर्ट वगैरह जो करते हैं शो में वो काफी डिफरेंट और न्यू और अच्छी चीजें हमें लगी। एंड वैसे ही I have nothing to criticise about Daemon and Alys Rivers की कुछ अजीब सी फ्रेंडशिप और जो भी उसके विजन्स वगैरह दिखाए हैं वो भी वैसे अच्छा ही है। हाँ, वो थोड़ा सा स्ट्रेच उन्होंने इस सीजन को ज्यादा ही जरूर किया, but let's not complain about it. But out of nowhere show में डेमन को एक तरह से निकम्मा दिखाना शुरू कर दिया गया। तो बुक में भी शो के तरह ही रिवरलैंड्स का हाउस ब्रैकन असल में ग्रीन्स को सपोर्ट करता है और इसीलिए डेमन ने डायरेक्टली अपने ड्रैगन कराक्सस पर बैठ के हाउस ब्रैकन के कैसल पर अटैक किया और वहां के लॉर्ड एमोस ब्रैकन को डेमन ने धमकाया कि अगर तुम बेंड नी नहीं करोगे तो तुम्हारे पूरे फैमिली को मैं जिंदा जला दूंगा, जैसे मैंने तुम्हारे पूरे आर्मी को डिस्ट्रॉय किया। तो जैसे ही लॉर्ड एमोस ब्रैकन वहां पर डेंजरस डेमन को कराक्सस पर देखते हैं और बाहर हाउस ब्लैकवुड की वो जैसे ही आर्मी देखते हैं तो एमोस ब्रैकन वहां पर डर के चुपचाप डेमन के सामने घुटने टिका देते हैं। फिर उसके बाद में बुक में डेमन हैरनहेल पे वापस लौटा, तब धीरे धीरे करके नजदीकी रिवरलैंड्स के ढेर सारे हाउसेस जैसे कि house Darry, house Piper, house Vance, house Mallister, house Frey, house Root, ऐसे सभी इंपॉर्टेंट रिवरलैंड्स के हाउसेस की आर्मीज क्विकली हैरनहेल में इकट्ठा हुई। अभी ये सभी हाउसेस वैसे कहने के लिए उनके लीज लॉर्ड्स हाउस टली के बैनरमन है। बट इन रिवरलैंड्स के हाउसेस को हाउस टली क्या कहता है उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं होता, बिकॉज हाउस टली सिर्फ कहने के लिए रिवरलैंड्स के लॉर्ड थे, बट उनके पास वैसी कुछ एकदम पावर भी नहीं थी। अभी ये कहने के लिए इसलिए लॉर्ड बने थे क्योंकि 130 years ago Aegon the Conquest के समय पर एगॉन द कॉन्करर के सामने झुकने वाला जो पहला रिवरलैंड्स का हाउस था वो हाउस था ये अपॉर्चुनिस्ट हाउस टली। उनके लॉर्ड टली ने क्विकली एगॉन द कॉन्करर के सामने बेंड नी किया, इसीलिए वहां पर एगॉन ने वही के वही उनको पूरे रिवरलैंड्स का लीज लॉर्ड बनाया गया और बाकी रिवरलैंड्स के सभी हाउसेस इस हाउस टली के बैनरमैन बने। बट ये हाउस टली पिछले 130 इयर्स में कभी भी रिवरलैंड्स का मोस्ट पावरफुल हाउस नहीं बना। हमें फायर एंड ब्लड में क्लियरली पढ़ने मिलता है कि historically Tully always fielded fewer men than their bannermen, Blackwoods, Brackens, Freys and Vances. मतलब हाउस टली जब भी आर्मी वगैरह लेके कहीं पे निकलते हैं तो उनकी आर्मी ब्लैकवुड्स, ब्रैकन्स, फ्रेज और वैंस से छोटी होती है। इतना ही नहीं, असल में इस पूरे रिवरलैंड्स के रीजन में सबसे प्रेस्टिजियस लीनियज जो थी, मतलब जिनका खानदान, जिनका घराना इस रीजन में सबसे पुराना और प्रेस्टिजियस जो था, वो असल में टलीज नहीं थे, वो थे मैलिस्टर्स। और तो और हाउस मूटॉन जो थे वो इस रीजन के सबसे वेल्दिएस्ट हाउस थे, मतलब उनके पास में पैसों की बहुत पावर थी। तो ये सभी इंफॉर्मेशन बुक में एक ही चीज को इंडिकेट करती है, and that is house Tully यहाँ पर रिवरलैंड्स में कहने के लिए लॉर्ड्स है, बाकी सभी कहने के लिए उनके बैनरमैन है, बट ऐसा कभी भी नहीं होता कि रिवरलैंड्स के हाउसेस को बार बार हाउस टली की कुछ परमिशन चाहिए। तो कई सारे रिवरलैंड्स के अलग अलग हाउसेस डेमोन को और ब्लैक Queen Rhaenyra को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर हैरनहेल में आए, क्योंकि उन्होंने एक जमाने में रेनिरा के सामने बेंड नी किया था। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये है कि ये जो भी रिवरलैंड्स के हाउसेस है, they don't care about house Tully's permission, उन्हें जो चाहिए वो करते हैं। तो डेमन का एक अलग ही यहाँ पर पूरे रिवरलैंड्स में खौफ होता है, उसी में डेमन कैरिज्मेटिक लीडर है और उसी वजह से डेमन के सामने रिवरलैंड्स के कई सारे हाउसेस ने यहाँ पे बेंड नहीं किया और डेमन अपनी आगे की वॉर प्लानिंग शुरू करता है। तो that's the House of the Dragon season 2 वाली story line in the book about Daemon. Now let's compare show में क्या हुआ।
House of the Dragon season two में जैसे ही डेमन हैरनहेल में आता है तो लॉर्ड एमोस ब्रैकन ने सीधा कहा कि तुम्हें मुझे जलाना है तो जला दो, बट मैं तो तुम्हारे सामने बेंडन ही नहीं करूंगा। जैसे कि इस एमोस ब्रैकन को ऐसी कोई चिंता ही नहीं है कि उसका पूरा वंश, उसका पूरा हाउस डेमोन यहां पर जलाकर खत्म कर सकता है। फिर ये एमोस ब्रैकन की बहादुरी देख के डेमोन उसे नहीं मारता, and this is where it's truly wrong. अगर बुक के डेमन से यहाँ पर ये शो का डेमन थोड़ा भी इंस्पायर्ड होता तो डेमन यहाँ पर सीधा ब्रैकन्स को जला देता, उनके सारे फील्ड्स में आग लगा देता ताकि सभी लोग उसके सामने बेंड नहीं करे, क्योंकि बुक का रोक प्रिंस डेमन टारगेरियन ऐसे इंसल्ट सहन कर ही नहीं सकता। फिर हमने देखा कि डेमन ने ब्लैकवुड्स को यूज करके ब्रैकन्स के एरिया के कई सारे इनोसेंट्स को वगैरह मारा, तो इसके वजह से रिवरलैंड्स के हाउसेस को बहुत गुस्सा आया और एक लेडी मैलिस्टर ने डेमन को उसके मुंह पर बोल दिया कि तुम्हारे जैसे टायरेंट से हम नहीं डरते। ये सुनकर बेचारा शो का डेमन एकदम सैड हो गया और वो विच ऑफ हैरनहेल से हेल्प मांगता है।
Daemon Targaryen asking for help?
Council.
Okay Damon, ठीक है, तुमने काउंसिल मांगा, इट वाजंट एनी हेल्प। तो अब तक वैसे इस पूरे सीजन टू में यहाँ वहां पर डेमन को ह्यूमिलिएट किया ही गया था, बट इस एपिसोड सेवन में डेमन के ह्यूमिलिएशन की हद पार हो गई। एक बच्चा ऑस्कर टली डेमन को मुंह पे कहता है कि रिवरलैंड्स के सभी हाउसेस तुम्हें हेट करते हैं, and then for some reason show में रिवरलैंड्स के सभी पावरफुल हाउसेस टलीज को कुछ ज्यादा ही इंपॉर्टेंट देने लगे। फॉर सम रीजन रिवरलैंड्स के जो भी हाउसेस है वो ना ही डेमन से डरते हैं और ना ही कराक्सस से उन्हें कुछ डर है। यहीं पर इस मीटिंग में हमें हाउस पाइपर का एक लॉर्ड पाइपर देखने मिला, तो ये भी शो का जो लॉर्ड पाइपर है वो बुक के वर्जन से काफी डिफरेंट है। एज यू कैन सी, जो बुक के लॉर्ड पाइपर है वो काफी बूढ़े होते हैं और उन्होंने डेमन को सपोर्ट किया, बट यहाँ पर ये शो का लॉर्ड पाइपर डेमन को सपोर्ट नहीं करता, which is totally opposite of what's in the book. Actually book में जो लॉर्ड पीटर पाइपर थे वो डेमन के बहुत ही अच्छे मेंटर और बहुत अच्छे दोस्त थे। असल में बुक में लॉर्ड पाइपर थे जो डेमन को हेल्प करते हैं हैरनहेल में रहते हुए, बट वही जो लॉर्ड पाइपर का रोल हमने बुक में देखा वो यहाँ पर शो में साइमन स्ट्रॉन्ग को दिया गया था, जिसमें मैं कुछ ज्यादा कंप्लेंट नहीं करूंगा। That was different but it was good. But यहाँ पर शो वाला लॉर्ड पाइपर डेमोन के खिलाफ कुछ ज्यादा ही बातें करते हुए नजर आया। यहाँ पे वो ब्लैकवुड्स को अक्यूज करता है कि उन्होंने इनोसेंट्स को मारने की जुर्रत कैसे की। इवन लेडी मैलिस्टर भी उसी चीज को दोहराती है, उसके मुताबिक ब्लैकवुड्स ने इनोसेंट्स को मारने की हिम्मत कैसे की।
ये सभी चीजें सुनकर छोटा ऑस्कर टली इन्फ्लुएंस हुआ और उसने डेमोन को ही ब्लैकमेल कर दिया कि अगर तुम्हें रिवरलैंड्स की पूरी आर्मी चाहिए तो तुम्हें विलियम ब्लैकवुड को मारना होगा, we want justice. And Daemon actually kills Lord Willem Blackwood, which was just a sad and weird scene. अगर सिंपल शब्दों में कहूँ तो इस मोमेंट के बाद में डेमन का बाप अभी बेलॉन द ब्रेव नहीं बट ये छोटा ऑस्कर टली बन चुका है। One of the most feared and dangerous person in all of Westeros, rider of Caraxes, Daemon को यहाँ एक बच्चा तबाह कर गया। वैसे तो बुक में हमें हमेशा बताया गया है, even in the time of House of the Dragon as well as in the time of Game of Thrones and throughout the history, Riverlands के हाउसेस कभी भी एक दूसरे के एकदम हाँ में हाँ नहीं मिलाते। वो सभी रिवरलैंड्स के हाउसेस एक दूसरे में काफी पॉलिटिक्स खेलते हैं, बट यहाँ पर हाउस ब्रैकन के एरिया में कुछ इनोसेंट्स मारे गए, इसके वजह से अचानक से पूरे के पूरे रिवरलैंड्स के हाउसेस एकदम यूनाइट हुए ताकि वो ब्रैकन्स को सपोर्ट कर सके और वो ब्लैकवुड को हेट करने लगे। अब यहाँ पर हाउस ब्लैकवुड को ऐसे विलन दिखाने के वजह से एक बड़ा इशू ये क्रिएट होता है कि यहाँ से आगे दो important character Black Aly Alison Blackwood और उसका नेफ्यू ब्लडी बेन ब्लैकवुड, ये दो जो फेमस कैरेक्टर्स होते हैं blacks के साइड में, वो अभी house of the dragon के शो में डेमन को और blacks को क्यों सपोर्ट करेंगे, क्योंकि उनके रिश्तेदार विलियम को तो ऐसे बुरी तरीके से मारा गया है। तो मे बी ऐसा हो सकता है कि Black Aly and Bloody Ben को शो में से स्क्रैप किया जाए। तो लेट्स सी क्या होता है। तो दोस्तों आई होप आपको ये House of the Dragon Season 2 Episode 7 का Breakdown पसंद आया। आज मैंने थोड़ा सा डिफरेंट तरीके का Breakdown किया, मैंने एकदम सीन बाय सीन हर चीज को रिकैप करके Breakdown नहीं किया। This was bit different क्योंकि कई सारे व्यूअर्स ने मुझे मैसेजेस में और कमेंट्स में कहा था कि प्रॉपर उन्हें बुक वर्सेस शो का जो कंपैरिजन है वो जानना है, और इसीलिए वैसे मैंने Breakdown किया। कईयों ने ये भी कहा कि आपके भी थोड़े से व्यूज लाया करो जिससे हमें मजा आए, तो इसीलिए मैंने अपने थोड़े से व्यूज दिए, जो कुछ सही हो सकते हैं, जो कुछ गलत भी हो सकते हैं, बट जो कुछ भी है आपको क्या लगा वो let me know in the comments. Let's have a conversation about this episode. और एक रीजन ये भी रहा दोस्तों कि मैंने बहुत सारे इमेजेस और क्लिप्स वगैरह इस वीडियो में यूज नहीं किए, because sadly episode 5 and episode 6 के Breakdown वीडियोस पर कॉपीराइट क्लेम आ गया, क्योंकि I guess मैंने कुछ ज्यादा ही उसमें इमेजेस और क्लिप्स वगैरह यूज की थी, तो इसीलिए मैंने शो के थोड़े कम इमेजेस इसमें यूज किए। I hope you all understand. तो दोस्तों आज के इस Breakdown वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching. I'll see you all in the next one. Ciao.